नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट इस वीडियो में आज हम आपको देने जा रहे हैं। देख सकते हैं कि दूसरा चरण 7 से 15 दिसंबर तक होगी परीक्षा। BPSC ने पूरी की तैयारी। जी हाँ, जो BPSC TRE 2.0 का एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है वो 7 से 15 के बीच में है, क्योंकि 7 8 कल्याण विभाग का है और 9 10 आपका शिक्षा विभाग का है और 14 15 आपका 1 टू 5 का है। अगर आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिए हैं तो उस पर डिटेल दिया होगा कि आपका एग्ज़ाम किस डेट में है। तो शिक्षक भर्ती 4.41 लाख देंगे परीक्षा। जी हाँ, BPSC भर्ती BPSC TRE 2.0 में लगभग 8.5 लाख देंगे परीक्षा। <clears throat> क्या है वो पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि पल पल का अपडेट आपको मिलता रहे। और जो लोग ग्रुप ज्वाइन नहीं किए वो ग्रुप ज्वाइन भी जरूर कर लीजिएगा। देखिए, कहा जा रहा है कि हर दिन की परीक्षा के लिए अलग अलग जिलों में अलग अलग केंद्र बनाए गए हैं। यानी कि 7 तारीख का एग्जाम है तो उनका अलग सेंटर होगा, 8 तारीख को उनका अलग सेंटर होगा। 9 दिसंबर को सर्वाधिक यानी कि पाँच सौ पचपन पाँच सौ पचपन केंद्रों पर परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। यानी कि सबसे ज़्यादा भीड़ 9 तारीख को यानी कि 9 दिसंबर को आपको देखने को मिल सकता है। मंगलवार को प्रेस वार्ता में दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा से जुड़ी जानकारी देते BPSC के अध्यक्ष अतुल प्रसाद व सचिव रवि भूषण, यानी कि दोनों ने अपडेट दिया है BPSC TRE 2.0 को लेकर कि कैसे कैसे क्या गाइडलाइन क्या है, किस जिले में कब परीक्षा होगी वो हम आपको बताते हैं। BPSC के अनुसार 8 दिसंबर, 9 दिसंबर, 10 दिसंबर, 14 दिसंबर और 15 दिसंबर को विभिन्न जिलों में तथा 7 दिसंबर से 5 दिसंबर तक एक पाली में पटना जिला स्थित केंद्रों पर परीक्षा होगी। ये डिटेल है। फिर है कि 14 और 15 दिसंबर को बिहार के 9 जिलों में, यानी कि पहले जो 28 जिलों में था उसे 9 जिलों में कर दिया गया क्योंकि 1 टू 5 है, मात्र 1 लाख कैंडिडेट हैं। इसमें पटना, भोजपुर, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, भागलपुर, नालंदा, सारण, दरभंगा एवं पूर्णिया को शामिल किया गया है। में प्राथमिक वर्ग 1 से 5 और उच्च माध्यमिक वर्ग 11 से 12 की परीक्षा होगी। तारीख, अभ्यर्थी, परीक्षा केंद्र और परीक्षा का डिटेल भी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो चलिए इस खबर को अब विस्तार से देखते हैं। एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा। ये खबर पटना छप के आ रही है।
हिंदुस्तान के मेन पेज पर इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है। कहा जा रहा है कि शिक्षक नियुक्ति के दूसरे चरण की परीक्षा 7 से 15 दिसंबर तक होगी। जी हाँ, जो एग्जाम होने जा रहा है वो 7 से पंद्रह दिसंबर तक होगी। एक लाख बाईस हज़ार दो सौ बावन पदों के लिए होने वाली इस परीक्षा में आठ लाख इकतालीस हज़ार आठ सौ पैंतीस अभ्यर्थी शामिल होंगे। सीट आपकी कितनी है? एक लाख बाईस हज़ार दो सौ बावन। कैंडिडेट कितने हैं? आठ लाख इकतालीस हज़ार आठ सौ पैंतीस। रिजल्ट कितना आएगा वो देख लीजिएगा, सत्तर से अस्सी के बीच में रिजल्ट आपको देगा। फिर चालीस हज़ार सीट आपको बचा लिया जाएगा। इसलिए क्योंकि बहुत सारे आरक्षण को गलत नीतियों का उपयोग किया जाता है। जैसे मान लीजिए कि किसी महिला का सिलेक्शन हो गया, महिला का सीट खाली चला जाता है, अदर नीचे कास्ट का सीट खाली चला जाता है, विकलांग का सीट खाली चला जाता है, जबकि उनका कैंडिडेट रहते भर में भी उनका सीट खाली चला जाता है। वन टू फाइव में BPSC TRE 1 में भी ऐसा ही हुआ। एक लाख सत्तर हज़ार का वैकेंसी था, रिजल्ट दिया गया एक लाख बीस हज़ार का, पचास हज़ार सीट खाली चला गया। तो इसमें भी वैसा ही होगा। बिहार लोक सेवा आयोग ने परीक्षा की तैयारी पूरी कर ली है। यह जानकारी मंगलवार को प्रेस वार्ता में BPSC के अध्यक्ष अतुल प्रसाद व सचिव रवि भूषण ने दी है। कहा है कि हर दिन की परीक्षा के लिए अलग अलग जिलों में अलग अलग केंद्र बनाए गए हैं। 9 दिसंबर को सर्वाधिक 555 केंद्रों पर परीक्षा ली जाएगी। ओएमआर सीट से कोई हेराफेरी नहीं करेगा। जी हाँ, पिछला बार जो ओएमआर सीट से हेराफेरी किए थे वो ना करें, डबल गोला ना भरे, क्रॉस गोला ना भरे, ब्लेड या शॉर्पनर का उपयोग ना करें। BPSC अध्यक्ष ने बताया कि पिछले चरण की परीक्षा में अभ्यर्थियों ने ओएमआर सीट भरने में काफ़ी गलती की थी। इस बार अभ्यर्थी पहले ही इसका अभ्यास कर ले। BPSC अध्यक्ष ने स्पष्ट कहा है कि इस बार ओएमआर सीट में ही रोल नंबर भरना होगा, इसमें गोला भरना है। किस तरह की गड़बड़ी होने पर ओएमआर सीट से कोई छेड़खानी नहीं करे। ओएमआर सीट पर एक गोला के अतिरिक्त अन्य गोला या डॉट न बनाएं। जैसा कि उन्होंने बताया कि पिछले बार भी लोग डॉट कर दिए थे, कंप्यूटर ने ले लिया था, लेकिन हम मैनुअली चेक करेंगे और मैनुअली में पकड़ाता है तो उसे हम छांट देंगे। इस बार हम कोई माफ़ नहीं करने जा रहे हैं। परीक्षा में कोई गड़बड़ी नहीं हो, इसके लिए हर केंद्र पर विशेष जांच व्यवस्था होगी, यानी कि किसी तरह की कोई धांधली वहाँ पे आपको देखने को नहीं मिल सकता है। इतना कड़ा व्यवस्था करके रखा गया है और ये कड़ा व्यवस्था इसलिए करके रखा गया है ताकि वहाँ पे किस तरह की धांधली न हो।
एक लाख बाईस हज़ार दो सौ बावन पदों पर होनी है बहाली। जी हाँ, BPSC TRE 2.0 की जो बहाली हो रही है वो एक लाख बाईस हज़ार दो सौ बावन पदों पर, लेकिन रिजल्ट हम ये भी लिख के देते हैं कि इतना पे रिजल्ट कभी दिया ही नहीं जाएगा, दिया जाएगा सत्तर से अस्सी हज़ार सीटों पे। अभ्यर्थियों को ढाई घंटा पहले से मिलेगा प्रवेश पत्र। जी हाँ, ग्यारह बजे आपको एंट्री बंद हो जाएगी। ग्यारह बजे से पहले आपको जाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बारह बजे एग्जाम आपका शुरू हो जाएगा। अभ्यर्थियों को परीक्षा शुरू होने के ढाई घंटा पहले यानी कि परीक्षा केंद्र में प्रवेश दिया जाएगा। परीक्षा शुरू होने के एक घंटा पहले यानी कि ग्यारह बजे पूर्वाह्न परीक्षा कक्ष में प्रवेश बंद कर दिया जाएगा। अभ्यर्थियों की गहन जांच के साथ ई एडमिट कार्ड व आधार कार्ड से मिलान करने के बाद ही ई एडमिट कार्ड की बार कोड स्कैनिंग की जाएगी। इसके बाद फोटोग्राफ का मिलान करने के बाद परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। इसके लिए प्रवेश द्वारा प्रवेश द्वार पर निर्धारित समय यानी कि ढाई घंटा पूर्व पुलिस बल, दंडाधिकारी एवं केंद्राधीक्षिका द्वारा प्रतिनियुक्ति व्यक्ति उपस्थित रहेंगे। दिव्यांग अभ्यर्थियों को स्क्राइब उपलब्ध कराने के लिए जिला स्तर पर जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा श्रुतिलेखों की सूची तैयार कर दिव्यांग अभ्यर्थी वाले केंद्रों को उपलब्ध कराएंगे। अब यहाँ पे देख लीजिए, तारीख सात दिसंबर को अभ्यर्थी छः हज़ार चार सौ तिहत्तर हैं और परीक्षा केंद्र मात्र तीन है। पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के हैं। वहीं आठ दिसंबर को दो लाख तेईस हज़ार पाँच सौ छः अभ्यर्थी हैं और परीक्षा केंद्र तीन सौ छियानवे है। शिक्षा विभाग और पिछड़ा वर्ग यानी कि नौवीं दसवीं और अनुसूचित जाति कल्याण विभाग <coughs> छठी से आठवीं है। वहीं नौ दिसंबर को तीन लाख ग्यारह हज़ार तीन सौ अभ्यर्थी हैं। वहीं परीक्षा केंद्र पाँच सौ पचपन है। शिक्षा विभाग पिछड़ा पिछड़ा हुआ अति पिछड़ा वर्ग छठी से आठवीं के लिए है। वहीं दस दिसंबर को चौरासी हज़ार एक सौ उनचालीस अभ्यर्थी हैं, एक सौ इक्यावन परीक्षा केंद्र है। शिक्षा विभाग छठी से आठवीं विषय छठी से आठवीं विषय अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, उर्दू के लिए है। वहीं चौदह दिसंबर को एक लाख सात हज़ार दो सौ तिरसठ अभ्यर्थी हैं, परीक्षा केंद्र एक सौ चौंसठ है। प्राथमिक के सभी विषय अनुसूचित जाति अनुसूचित जाति शिक्षा विभाग के लिए हैं। वहीं पंद्रह दिसंबर एक लाख नौ हज़ार एक सौ चौवन अभ्यर्थी हैं, परीक्षा केंद्र एक सौ चौरासी है। सभी विभाग उच्च माध्यमिक ग्यारहवीं बारहवीं के लिए डाला गया है। तो ये अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। इस तरह का और भी कुछ अपडेट आता है तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे ही वीडियो न्यूज़ पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।